हलो स्वागत आपका मेरे चैनल है सलूशन पर मेरा नाम है सवर वर्मा और मैं हूँ अभी यूएस अमेरिका के अंदर कैलिवोर्निया मैं यहां पर बढ़ाता हूँ आपको बता दूँ आज हम बात करने वाले हैं ब्लीच के बारे में ब्लोंडर के बारे में जो कि काफी दिन आके आते हैं अलग-अलग कंपनी में अलग-अलग नाम रखे हूं बट क्रीम ब्लीच आता है पाउडर ब्लीच आता है जो क्रीम ब्लीच है वो माइल्ड होता है ध्यान से सुनिएगा क्रीम ब्लीच माइल्ड होता है पाउडर ब्लीच स्ट्रोंग होता है यह चीज बहुत कर सकते हैं with the help of 20 volume 20 volume के साथ आप roots पे लगा सकते हो कोई problem नहीं कोई issue नहीं है जिसको भी पूरे बालों को bleach करना है ठीक है 30-40 volume के साथ roots पे नहीं लगता है पहली बात दूसरी बात powder जो है bleach powder जो है वो roots पे नहीं लगाते हैं उससे damage होता है काफी हद तक damage होता है एक चीज ध्यान रखेगा 20 volume से bleach करोगे थोड़ा damage होगा 30 से bleach करोगे थोड़ा ज्यादा damage होगा बड़ आपको लेवल भी achieve होगा प्री लाइटन लेवल और अगर आप उससे उपर जाते हो 40 volume से बाल काफी weak होंगे damage भी होंगे बट आपको अगर पेल येलो पेलस्ट येलो कलर चाहिए तो आप achieve कर पाऊगे तो जिन लोगों के मेंदी लगा होता है हम लोग जातर यूज करते हैं मेंदी हिना काटने के लिए भी blonder को यूज करते हैं bleach को यूज करते हैं तो आप 20 volume के साथ या 30 volume के साथ हिना को कट करने के लिए यूज कर सकते हैं अब हिना कट क्यू करते हैं जब भी हमको color करना है तो हिना एक अपनी coating बना लेती है बालो के उपर इसलिए cuticles open नहीं हो पाते हैं और हम अलग से color penetrate नहीं कर पाते हैं इसलिए हमें bleach की help से वो पूरा wipe out करना पड़ता है कुछ जगा पे हिना फिर भी रह जाती है तो अगर हम bleach लगाते हैं हिना हेर पर तो कोपरिश रिजल्ट आता है या रेडिश रिजल्ट आता है जैसा कि आप फोटो में देखे हो अदर्वाइस इसके बाद bleach कट करके आप लीच लगा होगे कट हो जाएगा उसके बद कलर करोगे कुछ हद तक सेटल रिजल्ट आता है इतना अच्छा नहीं आता सम तो बहुतिह बहुतित closure लगा हो पूरे ध्यान से काम करने का एसजी डारेक्ट कलर मत लगा देना दूसरी चीजichen कि जिन लोगों के बालो में डाई किया हुआ है य। के मतलब पहले से वो डाई लगाते आ रहें, डिपेंड करता है, कितना पुराना है, एक बार लगाया है, दो बार लगाया है, 30 बर 40 बार depend करता हूँ कितने सालों से लगाते हैं तो dye hair को bleach करना almost ना मुंकिन है मेरा experience जो बोलता है मैंने बहुत सारे बालों पे अपना time भी waste किया है client भी खराव कर बैठा हूँ volume लगा के इसी चीज़ से आप सिखते हो तो आप जब भी dye लगा हो client कुछ जिद्धी होते हो बोलता है कि नहीं मुझे तो करवाना ही है तो आप उनके सामने एक stand test कर सकते हो stand test मतलब यहां से एक बाल लिया एक बाल मतलब एक patch लिया उस पे bleach लगाया छोड़ दिया foil के अंदर थोड़ी देर तक हम wait करेंगे जो भी हमारा processing time होता है मनलो bleach लिया एक चंबच दो चंबच हमने लिया developer 30 वोलिम या 40 वोलिम लगा के रखा almost 30-40 मिनट और चेक करेंगे और उसके अंदर अगर color change होता है तो आपके बाल आप उसमें color कर सकते हो या pre-light कर सकते हो या highlight कर सकते हो बट अगर color नहीं change होता है तो आप client को दिखा सकते हो जो जिद्धी client होते हैं कि यह देखिए इस पर result नहीं आ रहा है मेरा time waste होगा पैसा waste होगा मैंने जो मेहनत किया वो waste होगी और आप के साथ मेरा जगडा होगा का बाद में कि आप आपने तो बोला था कि color आएगा आपने इतना time भी लगाया और color नहीं आया तो इसलिए पहले ही बना कर दो भई नहीं आएगा sorry for that मेरे हाथ में नहीं है मैंने try किया है पॉसिबल्टी नहीं तो जिन लोगों के लगा हुआ है टाई तो जाधा time waste ना करें एक patch stand test करके दिखा दे उनको जिनके हिना लगा हुआ है कट करने के लिए हम यूज कर सकते हैं स्कल्प पर हम लोग bleach जो आता है में लगा प्री लाइटनर आता है वह हम यूज करते हैं क्रीम वाला special cream आता है वह mild होता है जो powder वाला होता है वह strong होता है वह highlighting के लिए और बालों का color change करने के लिए पूरा प्री लाइट करने के लिए हाइलेट्स करने के लिए हम लोग यूज करते हैं तो मैं सुझेशन करूंगा कि ब्लीच जो है ज्यादा तरह आप लोग 20 वोल्यूम से यूज करो ज्यादा बैटर है 30-40 ज्यादा डैमेज करते हैं टाइम जादा लगेगा 20 वोल्यूम से बट कुछ लेवल तक आप कवरेज कर सकते हो देन उसके बाद दुबारा रिपलाई कर सकते हो कुछ लेवल जब आप लाइटर लेवल तक जाते हो बेस के अंदर आप मालो तीन नंबर का बाल है दस नंबर का चाहिए 20 वोल्यूम से अचीव नहीं होता है तो आपको दो तीन बार अप्लिकेशन करना पड़ता है इसके बाद अचीव हो जाता है तो यह चीज ध्यान वोल्यूम है रेशो सेम रहेगा वन इंस्टिटू एक चमच मतलब 10 ग्राम व्लीच तो 20 ग्राम ड्वेलपर चाहिए 20 वोल्यूम 30 वोल्यूम 40 वोल्यूम कोई भी वोल्यूम हो सकता है तो यह क्लियर है राइट और कोई कोश्चन हो तो आप पूच सकते हो मेरे से नीचे कम top प्रापिक था भीज को लेके लोगर blonder को लेकर pre lightener को लेके कि द्री तो परिल ही चीज वर नाम अलग लग दिए हुए और इनका कम भी इह की है तो लास्ट में मैं आपको दिखाओंगा भी ढ़ जो लेवल हैं वो कैसे दिखते हैं विद्देख करने के बाद चार नंबर पांच नंबर पे बाल हूँ तो कैसे अगर हम प्लीच करते हैं तो कैसा देखता है छे नंबेर साथ नंबर आठ नंबर 9 नंबर दस नंबर पे एकदम लाइटर shame देखिए कितना अच्छा है राइट एकदम pre light हो यह फिर द्धान रखके करिएगा और आजकल तो प्लैक्स वाले ब्लॉंडर आ गए रगयें इस प्लोंडर कल प्लैक्स को अद्र आप अर और अडेविक मैं करें यह फिर आप उडा कि नहीं अप्लैज नहुत हैं तो तो प्लेक्स का आजकर बहुत जामाना जल रहा है, बहुत जादा ट्रेंडिंग है, आपके बाल डेमज नहीं होने देता है, वीक नहीं होने देता है, तो उसका रेशो कहरेगा, जो ब्लीच का रेशो है, वो उसके अंदर 2-3 ड्रोप्स ही जाती है, मतलब उसके उपर स्केल बना होता है, जो ओला प्लेक्स होता है, या वेला प्लेक्स होता है, तो वो स्केल के हिसाब से डालना पड़ता है, हर एक प्लेक्स के साथ उसका एक चार्ट आता है, कि आपको ब्लीच के कितने ग्राम के अंदर कितना अमल डालना है, तो उसके अंदर रहता है, तो ऐसी डर कर दीजिएगा share का button है share पर click करोगो यह link मिलेगा आपको यह link आप अपने friends के साथ Facebook के ऊपर Instagram की ऊपर what sharp वाटसब स्टेटस पर डाल सकते हूँ आप अपने friends को बहेश सकते हैं आप चोटी-चोटी वीडियोकिव बनाता हूं दज्स मिनिमिट की वह शेर किया करो सब फ्रेंट्स के साथ, ओके, चलिए आज के लिए इतना ही फिर मिलता हूँ, नेक्स वीडियो में, तब तक के लिए बबहते के, गुट नाइट, हव गुट डेए, एंजोई I hope आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा, आज का वीडियो जो था, अगर आपको पसंद आया है तो like, share, comment कर दीजे, जाने से पहले एक चीज़ बता दूँ, हमारे नए paid course आ रहे हैं, जो कि यहाँ पे दिखाई देंगे, इन paid course में आप देखी रहे हो, almost बहुत सारी color class, basic haircut 7, advanced haircut 5, olaplex treatment, smoothening, carotene, carasmoothening, state therapy, french baliage, hair extension, permanent blow drive, perming, और दो दिन का make-up class, तो यह आपको total 111 वीडियो मिलेंगी, जिसके अंदर आप यह सारी चीज़े सीख पाएंगे, और इसकी जो फीस है, वो भी आप screen पे देख पाएंगे, आप जोईन कर सकते हो जल्दी से, तो यह course start हो रहा है, June 4, June 4 से, तो जल्दी से ready हो जाईए, यह class join करने के लिए, और जाने से पहले हमारा Instagram जरूर follow करिए, क्यों, क्योंकि इस पे हम काफी सारे topics डालते रहते हैं, upcoming class के बारे में डालते रहते हैं, और काफी सारे video trailers भी डालते रहते हैं, आप जाके जरूर follow करें, इ player tips के बारे में, वो भी यहाँ पे मिलेंगी आपको, हमारे channel को join जरूर कर लीजेगा, यहाँ पे जैसे कि आप देख रहे हो, join का button है, like के बाजू में, तो आप अगर subscribe button के बाजू में, जो join का button दबाओगे, तो उस पे एक video मिलेगी आपको, जो की 3 मिनट की video है, उस पे है, वहाँ जाके देखेगा, वहाँ detailed video है, और आज जाने से पहले video को like कर दे, share कर दे, सब के साथ, अपने Instagram पे, Facebook के, अपने WhatsApp पे, अपने WhatsApp status पे लगाईए, सब लोगों को दीजिए, WhatsApp पे share कीजिए इस video को, और बताइए कि हम लोग एक नया course लेके आ रहे, आज की video पसंद आई ते इसके बारे में बताईए, और share कीजिए, जाल से जादा share कीजिए, हमें share की बहुत जरूरत है, ठीक है, और अगर आपको video यही दुबारा देखनी है, दुबारा क्लिक कर सकते हैं, otherwise हमारे Facebook पे भी ये video है, और Instagram status में भी ये videos मिल जाएंगी आपको, चलिए आज के इतने ही फिर मिलता हूँ, नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए, बबाई, तेक केर, have a good day, enjoy, बबाई